जै श्री राम दोस्तों हमारे यूटूब चैनल एस्टो सरकल में आपका स्वागत है मैं पंडित शरत कुमार राजिंदर प्रसाज जोशी आपके लिए अपने यूटूब चैनल में एक और वीडियो लेकर आया हूँ दोस्तों इस वीडियो में मैं आपको बताने वाला हूँ कि वास्तु के अनुसार दोड़ते हुए घोड़ों की तस्वीर घर की किस दिशा में लगानी चाहिए दोस्तो दोडते हुए घोडे की तस्वीर घर पर लगाना बहुत ही शुब माना जाता है क्योंकि ये उन्नती सफलता और तेजी का प्रतिक माना जाता है साथ ही इस तस्वीर को घर में लगाने से आर्थिक समस्या का भी निवारन होता है वास्तु के प्राचिन सिध्धानतों के अनुसार घोडों के चित्रों का बहुत महत्व है विशेश रुप से सरपड दोडते हुए घोडे शक्ती, सफलता, शांती और प्रगती का प्रतिनिधित्व करते हैं इसलिए घर हो या कार्या ले, साथ घोडों की पेंटिंग लगाना जीवन में सकरात्म कुर्जा को आकर्शित करने का एक शांदार तरीका है दोडते हुए घोडे जीवन में तेजी और व्रधी को दर्शाते हैं, साथ नंबर को शुब माना जाता है इसलिए साथ घोडों की तस्विर लगाने का महत्व है जो लोग अपने व्यवसाय में व्रधी लाना चाहते हैं या कोई नया व्यवसाय करने की योजना बना रहे हैं तो उन्हें इस भाग्यशाली तस्विर को अपने कारेस्थल में लगाना अवश्य चाहिए यदि कोई वित्य स्थिर्था या करियर में व्रद्धी चाहता है तो इन साथ गोडों की तस्विर लगाने से उन्हें अच्छे परिणाम मिल सकते हैं शुब तस्विर नकरात्म कुर्जा को समाप्त करती है दोस्तो अब हम बात करते हैं कि यह तस्विर घर की किस दिशा में लगाएं एवं किन-किन दिशाओं में क्या-क्या प्रभाव देगी दोस्तो साथ गोडों की तस्विर लगाने के लिए घर की या फिर ऑफिस की सबसे अच्छी दिशा दक्षिन की दिवार है यह दिशा सफलता और व्रधी से जुड़ी हुई है और यहां तस्विर लगाने से अवश्य लाब होगा हाला कि अगर इस दिशा में तस्विर लगाना संभव ना हो सके तो तस्विर लगाने के लिए आप पुर्व या उत्तर की दिवार भी चुन सकते हैं उत्तर की दिशा धन के देवता, कुबेर और करियर की दिशा है अगर उत्तर दिशा में तस्विर लगाते हैं तो यह परिवार में सम्रध्धी को आमंत्रित करेगी पुर्व दिशा विकास की दिशा है इसलिए पुर्व दिशा की दिवार पर तस्विर लगाना उन लोगों के लिए अच्छा है जो करियर ग्रोथ की तलाश में है दोस्तो यह तो बात दिशा की हुई अब हम बात करते हैं घर के किस रूम में यह तस्विर लगाएं साथ घोडो की तस्विर लगाने का सबसे आदर्श स्थान घर का living room है इसे खिड़की या फिर मुख्य द्वार के पास बिलकुल भी ना लगाएं दोस्तो इस बात का ध्यान अवश्य रखे कि तस्विर ऐसी होनी चाहिए जिसमें घोडो का चेहरा खुश लगे और घोडो का की और वीडियो को देखने के लिए आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें वीडियो को लाइक करें और ज्याद से ज्यादा शेयर करें जैश्री राम दोस्तो राधे राधे